नमस्कार, मैं Chandrabhan Prajapati, lecturer mechanical engineering, government polytechnic Bargarh Chitrakoot, आप सभी का अपने YouTube channel polytechnic Libre learning में हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूँ। डियर स्टूडेंट्स, आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि scholarship फॉर्म भरने के लिए जो scholarship की ऑफिशियल वेबसाइट है उसमें एक स्टूडेंट्स डेमो वीडियो दिया हुआ है स्टूडेंट्स की हेल्प के लिए। तो उस वीडियो को देखकर कैसे आप सारी प्रक्रिया को समझ सकते हैं scholarship फॉर्म भरने की, और जो क्या चीज़ें आपको ध्यान रखना है, क्या करना है, क्या नहीं करना है, डूज एंड डोंट्स जो भी हैं, तो वो सारा बढ़िया से हिंदी में दिया हुआ है। तो उस वीडियो को आपको कैसे देखना है और कैसे अपना आवेदन पत्र जो scholarship का फॉर्म है वो भरना है, उसी के संबंध में आज अपने आपसे बात करने जा रहा हूँ। जो पिछला आपका वीडियो मैंने scholarship के संबंध में वीडियो बनाया था वो काफ़ी बच्चों ने उसको देखा और काफ़ी बहुत अच्छा रिस्पांस रहा। कुछ बच्चों की क्वेरीज थी भी, तो वो उन क्वेरीज के बारे में भी मैं अभी डिस्कस करूंगा। कुछ चीज़ें जो कन्फ्यूजन स्टूडेंट्स के मन में रह गए थे तो उनको मैं बताऊंगा। तो सबसे पहले देख लेते हैं कि वो स्टूडेंट्स का जो हेल्प डेमो वीडियो है वो कैसे मिलेगा। तो सबसे पहले आपको scholarship dot U P dot G O V dot in पर विजिट करना है। ये यूपी गवर्नमेंट की जो scholarship की ऑफिशियल वेबसाइट है वो इसका ये यू आर एल है। उसमें जब जब आप विजिट करेंगे तो इस तरह का आपका वेबसाइट खुल जाएगा या कहिए scholarship का पोर्टल ओपन हो जाएगा। तो यदि आप इसमें देखिए तो इस तरह से यहाँ पर demo वीडियो for students यहाँ पर ये देखिए लिखा है और इसमें न्यू करके ब्लिंक हो रहा होगा। तो इस पर जब आप ये demo वीडियो for students जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो एक वीडियो चलने लगेगा। आठ से नौ मिनट का वीडियो है। उस वीडियो में हिंदी में पूरी प्रक्रिया को जो फॉर्म भरने की प्रक्रिया है उसको पूरा अच्छे से समझाया गया है। तो उसको आप देखिए, अगर एक बार में आपको समझ में ना आए तो दो बार तीन बार देखिए, लेकिन एक बार प्रक्रिया को जानिए समझिए ज़रूर। ज़्यादातर स्टूडेंट्स क्या गलती करते हैं कि साइबर कैफ़े के पास जाते हैं, साइबर कैफ़े वाले के पास जा कर के उसको पचास सौ डेढ़ सौ रुपये जो भी उसकी फ़ीस है वो दे देते हैं और बस सारा डॉक्यूमेंट दे देते हैं। वो कैसे भर रहा है क्या कर रहा है उससे हमें कोई मतलब नहीं रहता। और बहुत सारे जो स्टूडेंट्स हैं उनके पास ईमेल आईडी भी नहीं होती, तो कहते हैं भैया ईमेल आईडी आप अपने डाल दो, मोबाइल नंबर नहीं है तो मोबाइल नंबर किसी और का डाल दिया, या कुछ भी डेटा जो समझ में आया वो भर दिया। इन सब चीज़ों की वजह से क्या होता है, आगे चल के फिर scholarship आने में कई बार आपको समस्याओं का सामना करना पड़ता है, या कोई प्रॉब्लम हो जाती है तो फिर ईमेल पर मैसेज आता है या मोबाइल पर ओटीपी आता है तो वो फिर आपको प्राप्त नहीं हो पाता, फिर आप दस जगह घूमते हैं, परेशान होते हैं, यूज़र आईडी पासवर्ड आपका सेट नहीं हो पाता, तो उससे क्या होता है फिर आप परेशान होते हैं, बार बार उस कैफ़े वाले के पास जाते हैं, आपको scholarship का स्टेटस भी नहीं मिल पाता है। तो इन सब समस्याओं से बचने के लिए ठीक है यदि आपके पास कोई रिसोर्सेज नहीं है, आप भरवा रहे हैं किसी से, लेकिन कम से कम जानकारी तो पूरी रखिए। आपको पूरा पता होना चाहिए कि कैसे scholarship फॉर्म को आपको फिल करना है, क्या-क्या उसके स्टेप्स हैं, किन-किन बातों का आपको ध्यान रखना है। और जो जो चीज़ें मैंने बताया था, आधार करेक्शन आपको समय रहते करा लेना है, जो जो डॉक्यूमेंट्स है वो पहले से आप रेडी करा करके रख लीजिए ताकि उस समय ऐन अंत मौके पर आपको कोई दिक्कत ना हो।
तो ये डेमो जो वीडियो है आपका स्टूडेंट्स के लिए, हेल्प के लिए, इसको आप लोग ज़रूर देखिए और इसको पूरे जो भी स्टेप्स बताए गए हैं उसको आप लोग फॉलो करिए, तभी आपकी scholarship अच्छे आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र हो पाएगी। और यदि कोई समस्या आती है तो वो आप उसमें स्टेटस में जान सकते हैं। और जो मैंने जिला स्तरीय अधिकारियों के आपको बताए थे कॉन्टैक्ट कि किसी सभी ज़िलों में जहाँ पर polytechnic स्थित हैं वहाँ पर जिला स्तरीय अधिकारी में जैसे scholarship का जो काम देखते हैं, जैसे जिला समाज कल्याण अधिकारी होते हैं, पिछड़ा वर्ग कल्याण अधिकारी होते हैं, इसके अलावा आपके अल्पसंख्यक कल्याण अधिकारी होते हैं। तो पूरा डिटेल मैंने पिछले वीडियो में बताया था, उसमें आप अगर देखेंगे तो आप वहां पर संपर्क कर सकते हैं, जो भी स्टेटस आपका है, और उनसे पूछ सकते हैं। जो ये जिला स्तरीय अधिकारी होते हैं ये पूरे ज़िले के scholarship का, चाहे वो स्कूल्स की हो, चाहे वो polytechnic हो, चाहे engineering कॉलेज हो, चाहे वो डिग्री कॉलेज हो, सभी तरह की स्कॉलरशिप्स को डील करते हैं। तो उनको पूरी जानकारी भी रहती है और जो सही जानकारी है या कोई आपके में संशोधन होना है या scholarship आने में कोई समस्या पैदा पैदा हो रही है आपको, तो वो पूरा आपकी समस्याओं का निदान कर सकते हैं। तो उनसे जा कर के ज़रूर मिलिए। और कुछ चीज़ें, जैसे एक स्टूडेंट ने क्वेरी किया था वीडियो में कमेंट्स के द्वारा कि सर अगर ए, जो हम जिला स्तरीय अधिकारियों के पास जाना है वो किस ज़िले के जाना है, यानी जहाँ के हम रहने वाले हैं। जैसे सपोज़ करिए कोई मिर्ज़ापुर का रहने वाला है लेकिन वो ए, पढ़ता है मान लीजिए चित्रकूट में, तो वो उस स्टूडेंट्स के मन में ये शंका हुई कि हम कहाँ पर जाएंगे। तो मैं आपको क्लियर बता दूं, जो scholarship के फॉर्म फॉरवर्ड होते हैं वो आपकी संस्था से होते हैं और जो जिला स्तर उसी ज़िले के अधिकारियों को फॉरवर्ड होते हैं, अग्रसारित होते हैं। तो जिस ज़िले में आपकी संस्था स्थित है उस ज़िले के अधिकारियों से आपको मिलना है, ना कि आप जहाँ के रहने वाले हैं। तो जिस ज़िले में आपकी, जैसे उदाहरण के लिए यदि बरगढ़ polytechnic में कोई छात्र यदि पढ़ रहा है, स्टूडेंट है, वो scholarship का फॉर्म अप्लाई कर रहा है, तो वो कहाँ जाकर मिलेगा उसको यदि समस्या है, वो चित्रकूट ज़िले के मुख्यालय में यानी करवी जाएगा और वहाँ संबंधित अधिकारियों से मुलाकात करके अपनी समस्या का निराकरण करा लेगा। इसके अलावा कुछ स्टूडेंट्स ऐसे भी होते हैं, या स्टूडेंट्स नहीं कहें, कोई भी पर्सन हो सकता है जो कुछ नेगेटिव थॉट्स रखता है। नेगेटिव थॉट्स इस सेंस में कि जैसे कोई मान लीजिए बात बताया, ऑफिशियली कोई चीज़ लिखी है, मैंने जो पीडीएफ बताया था सारा चीज़ बताया था, उसमें ऑफिशियली बहुत सारी चीज़ें लिखी हुई थी, तो उनको मैंने बताया था कि यदि उसमें लिखा था कि scholarship आने में कोई समस्या है तो इन जिला स्तरीय अधिकारियों से संपर्क करके निराकरण करा लेना है तो आपकी scholarship आ जाएगी। तो एक स्टूडेंट ने, जैसे स्टूडेंट हो या जो भी व्यक्ति हो, कहा कि नहीं ऐसा scholarship नहीं आती है। तो ऐसे क्या होता है, कई बार स्टूडेंट्स उनकी बातों में आकर या कई वो लोग बहका देते हैं या गलत उनको भ्रमित कर देते हैं, तो जिसकी वजह से भी कई स्टूडेंट्स scholarship से वंचित रह जाते हैं, जबकि उनका समाधान हो सकता था। तो इस तरीके के निगेटिव लोगों से आपको भ्रमित नहीं होना है, अपनी बात आपको रखनी है, अपनी बात पूछनी है। आप जाइए, थोड़ा सा एक्टिव बनिए, अपनी बात रखना, पूछना और अपनी समस्याओं का निराकरण कराना सीखिए। आप एक diploma इंजीनियर हैं, आपको इन सब चीज़ों में आगे रहना चाहिए।
मैं आपको एक व्यवहारिक उदाहरण भी आपको दे करके बताता हूँ कि जैसे सीबीएसई के जो बच्चे पढ़े हुए होते हैं, हाई स्कूल से जो हाई स्कूल करते हैं, तो हाई स्कूल का जब रोल नंबर भरते हैं तो यहाँ बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे थे जिनके मैं समस्याएँ संदेहास्पद डेटा में बता रहा था। तो वो स्टूडेंट्स अगर चुपचाप बैठे रहते, ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट्स चुपचाप बैठे रहते, अरे अब नहीं आई वो तो संदेहास्पद डेटा में चला गया, या मेरा रोल नंबर किसी और ने भर दिया था तो मेरा संदेहास्पद डेटा में अब कुछ नहीं हो सकता, बैठे रहे, उनकी scholarship नहीं आई और फिर वो परेशान हुए। बहुत साल, एक साल नहीं आती तो कई बार दूसरे तीसरे साल भी नहीं मिलती है। और वहीं कई स्टूडेंट्स यहाँ थे, मैं आपसे बताऊँ व्यवहारिक दृष्टिकोण से वो बच्चे गए जो सीबीएसई के थे, वहाँ मिले जिला स्तरीय संबंधित अधिकारियों से, प्रॉब्लम बताई और पूरा एप्लीकेशन दे करके उसको उन्होंने संशोधित अपना करा लिया, सब चीज़ उनका डेटा सही हो गया और उनकी scholarship भी उनके अकाउंट में पहुँच गई। तो ये बच्चों व्यवहारिक दृष्टिकोण होता है। दूसरा एक चीज़ है कि यदि आप किसी से मिल लेंगे, बात कर लेंगे या जागरूक थोड़ा सा हो जाएंगे तो उससे आपका कोई नुकसान नहीं है, आपको हर तरह से जानकारी ही मिलेगी और उसमें कुछ आपका अहित नहीं होना है। तो आप उसमें परेशान मत होइए, किसी तरीके के जो लोग आपको भ्रमित कर रहे हैं, कह रहे हैं, उनके किसी के आप चक्कर में मत पड़िए। यदि उसमें क्लियर है सारा चीज़ तो ठीक है, संशोधन होना है, कोई चीज़ अगर डाउट है तो जा कर के संबंधित अधिकारियों से मिल कर के अपनी समस्या का आपको निराकरण करा लेना है। तो आज का वीडियो मेरा यही था। आप इस डेमो वीडियो को जो स्टूडेंट्स की हेल्प के लिए बनाया गया है उसको अवश्य देखिए, नियमानुसार काम करिए, समय पर निर्धारित तिथियों में अपना स्कॉलरशिप फॉर्म अप्लाई करिए। जो स्पेशली जो फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स हैं, यानी जो सेकंड सेमेस्टर में हैं और वो अभी सेकंड ईयर में जाएंगे, और जो फोर्थ सेमेस्टर में वो फाइनल में जाएंगे, उनके लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है। फाइनल ईयर के जो स्टूडेंट्स हैं उनकी तो स्कॉलरशिप आ गई है और वो अब पास आउट होने वाले हैं, फिर भी लेकिन यदि वो जानकारी रखेंगे तो जो उनके जूनियर्स हैं, जो उनके परिवार का मान लीजिए कोई मेम्बर है जो एडमिशन ले रहा है, कहीं भी वो स्कूल्स की भी स्कॉलरशिप हो या किसी डिग्री कॉलेज की या पॉलिटेक्निक की, तो उनको सही मार्गदर्शन वो कर सकते हैं, उनको सही जानकारी बता सकते हैं कि भैया अगर आपको कोई दिक्कत आ रही है तो आप कहाँ पर जाकर संपर्क करना है, किससे जाकर के मिलना है। तो जागरूक बनिए और एक्टिव रहिए और अब फॉर्म भरिए अच्छे से। मैं चाहता हूँ कि आप लोगों के फॉर्म सही समय पर और सही तरीके से भरे जाएं ताकि सभी की स्कॉलरशिप आपको समय पर प्राप्त हो सके, सभी छात्र छात्राओं को। तो आज के लिए इतना काफ़ी है। इसी तरीके के और भी इंटरेस्टेड जो इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के साथ मैं आपके सामने आता रहूँगा। तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच. आपका दिन शुभ हो।